Hello friends, welcome back to my channel. I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो आज के इस वीडियो में बना रहे हैं bharwa parwal की एक ऐसी रेसिपी जो शायद ही आपने कभी ट्राई की होगी। इसे हम स्टफ़ करके बनाएंगे पनीर के साथ। तो चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। रेसिपी आपको अच्छी लगी तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें। तो चलिए देर नहीं करेंगे और रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले यहाँ पर ले रहे हैं 250 ग्राम परवल। कोई भी परवल आप ले सकते हैं, छोटे या बड़े। क्वांटिटी को भी कम ज़्यादा आप कर सकते हैं। परवल को बनाने के लिए सबसे पहले मैंने इसे अच्छे से धो के साफ़ कर लिया है। इस तरह से दोनों साइड से थोड़ा थोड़ा इसे काट लेंगे। अब एक चाकू की मदद से हमें इसे थोड़ा सा इस तरह से खुरच के साफ़ कर लेना है। हमें किसी पीलर की मदद से इसे छीलना नहीं है। पूरी तरह से छील देने से इसकी स्टफिंग निकल आती है और ये बहुत ज़्यादा सॉफ्ट भी हो जाते हैं। तो इस तरह से खुरच के ही इन्हें साफ़ करें। जितने भी परवल हमारे पास हैं उन्हें इस तरह से क्लीन करना है और साइड में हम इसे रख देंगे। तो ये देखिए, परवल को मैंने तैयार कर लिया है स्टफिंग के लिए और एक बार इसे दोबारा से वॉश भी कर लिया है। अब एक एक परवल को लेते जाएंगे, एक चाकू की मदद से इसमें इस तरह से स्लिट कर देंगे। जो इसके अंदर के हार्ड सीड्स हैं उनको निकाल लेंगे। सीड्स अगर सॉफ्ट हैं तो आप उन्हें आगे भी यूज़ कर सकते हैं। तो एक दूसरे तरीके में आप बिल्कुल उसी तरह से स्लिट लगाएंगे और एक स्पून की मदद से भी आप इस परवल को क्लीन कर सकते हैं अंदर से। परवल थोड़ा सा हार्ड होता है, इसलिए आप इसे इस तरह से भी क्लीन करके निकाल सकते हैं। तो परवल हमारे सारे तैयार हो गए हैं क्लीन होके। तो चलिए आगे स्टफिंग की तैयारी करते हैं और एक मज़ेदार सी जो इसकी भरवा है बनाकर उसे भी तैयार करते हैं। तो ये देखिए, यहाँ पे ये सीड्स हैं जो मैंने परवल से निकाले थे। अगर आप यूज़ करना चाहें तो इसे पीस के यूज़ कर सकते हैं। अगर ये हार्ड हैं या पके हुए हैं तो आप इन्हें स्किप कर सकते हैं। मैं रेसिपी में यूज़ नहीं कर रही हूँ। हम यूज़ कर रहे हैं यहाँ पे पनीर का, आधा कप पनीर यूज़ कर रहे हैं। डाल रहे हैं एक मीडियम साइज़ का प्याज चॉप करके। अब डाल रहे हैं कुछ कटा हुआ हरा धनिया। नेक्स्ट यहाँ पर ऐड करेंगे एक इंच अदरक का टुकड़ा, इसे मैंने घिस के यहाँ पर डाल दिया है। अब डाल रहे हैं एक से दो हरी मिर्च, इसे मैंने बारीक चॉप कर लिया है। स्वाद अनुसार कम या ज़्यादा आप इसे कर सकते हैं। मसालों में डाल रहे हैं आधा छोटा चम्मच हल्दी का पाउडर, आधा छोटा चम्मच यूज़ करेंगे कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर। इसको भी आप कम ज़्यादा यहाँ पर कर सकते हैं। नेक्स्ट ऐड कर रहे हैं आधा छोटा चम्मच नमक, बहुत ज़्यादा नमक यूज़ ना करें स्टफिंग में। एक छोटा चम्मच डाल देंगे धनिए का पाउडर और एक चम्मच यहाँ पर छोटा चम्मच डाल देंगे रोस्टेड जीरा पाउडर। रोस्टेड जीरा पाउडर यूज़ करें, रेसिपी में आपको बहुत अच्छा लगेगा। अब यहाँ पर डाल रहे हैं आधा छोटा चम्मच आमचूर का पाउडर, खटास के लिए इस स्टफिंग बहुत टेस्टी लगेगी। एक छोटा चम्मच डाल रहे हैं खसखस, जिसे पोस्त भी कहा जाता है, वो हम यहाँ पे डाल रहे हैं। और एक छोटा चम्मच डाल देंगे सफ़ेद तिल।
दो से तीन पिंच डाल देंगे गरम मसाला, बहुत ज़्यादा यहाँ पर यूज़ ना करें। अब डाल रहे हैं थोड़ी सी क्रश की हुई कसूरी मेथी, इनको मैंने रोस्ट किया हुआ है, आप बिना रोस्ट करे भी डाल सकते हैं। इस तरह से रोस्ट करके डालेंगे तो आपको स्वाद और खुशबू दोनों ही बहुत ही बेहतरीन आएगा। सारी चीज़ों को लाइट हैंड से थोड़ा सा मिला लेंगे, बहुत ज़्यादा मैश ना करें। धीरे धीरे से इस तरह से सारी चीज़ों को मिक्स करके तैयार कर लेंगे और एक मज़ेदार स्टफिंग हमारी यहाँ पर बनकर तैयार है। तो चलिए इससे पहले यहाँ पर डाल लेंगे एक छोटा चम्मच बेसन। बेसन मैंने बाइंडिंग के लिए डाला है, जिससे कि अगर आप परवल में भरते हैं तो ये परवल बिल्कुल भी आपका बिखरेगा नहीं, स्टफिंग बिल्कुल भी बाहर नहीं आएगी। अब एक एक परवल को ले रहे हैं और स्टफिंग को इस तरह से थोड़ा थोड़ा करके भर देंगे। ओवर स्टफ ना करें, थोड़ा थोड़ा सा स्टफिंग पनीर के अंदर डालते जाएंगे और परवल को स्टफ करते जाएंगे। अगर किसी वजह से आपको लगे कि पनीर में मॉइस्चर बहुत ज़्यादा है तो आप परवल की साइड्स में थोड़ा सा आप बेसन भी लगा सकते हैं, जिससे कि स्टफिंग बाहर नहीं आएगी। अंदर ज़रूर डाल लें, इससे बहुत अच्छी बाइंडिंग मिलेगी आपके स्टफिंग को। तो इस तरह से सारे परवल भरकर तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए मैंने इसे अच्छे से यहाँ पर फिल कर लिया है और ठीक इसी तरह से हमें सारे परवल को यहाँ पर बना लेना है। अब ले रहे हैं एक कढ़ाई, तीन से चार चम्मच तेल मैंने यहाँ पे गर्म कर लिया है और अब डाल रहे हैं हमारे सारे bharwa parwal को। परवल डालने के बाद थोड़ा से इन्हें उलट पलट लेंगे और धीरे धीरे से मीडियम फ्लेम पर इसे हाफ डन कर लेंगे। एक से दो मिनट तक फ्राई करने के बाद इन्हें ढक के रख देंगे, जिससे कि थोड़े सॉफ्ट हो जाएंगे और अच्छे से यहाँ पर कुक भी हो जाएंगे। तो आइए देख लेते हैं, इसमें हल्का सा कलर आ गया है एक साइड से, इस तरह से दूसरी तरफ से भी इसे पलट देंगे और फिर से ढक के रख रहे हैं दो से तीन मिनट के लिए। तो ये देखिए हमारे परवल यहाँ पर अच्छे से फ्राई हो गए हैं। तो आइए इन्हें यहाँ पर निकाल देते हैं। अब एक बर्तन में गरम कर लेंगे, तीन से चार बड़े चम्मच तेल डाल देंगे, एक छोटा चम्मच साबुत जीरा, अच्छे से इसे पहले चटकने देंगे। उसके बाद डाल रहे हैं तीन मीडियम साइज़ के प्याज, बारीक इन्हें चॉप कर लेंगे। एक से दो मिनट तक इन्हें अच्छे से फ्राई कर लेंगे, थोड़ा सा अच्छा सा कलर आने तक। अब डाल रहे हैं एक चम्मच अदरक और लहसुन का पेस्ट, हरी मिर्च को भी आप यहाँ पर पीस के डाल सकते हैं। इसको भी थोड़ा सा भून लेंगे प्याज के साथ और उसके बाद मसाले यहाँ पे डालना शुरू करेंगे। सबसे पहले हम डालेंगे आधा छोटा चम्मच हल्दी का पाउडर, स्वाद अनुसार डाल रहे हैं लाल मिर्च का पाउडर। अब डाल रहे हैं यहाँ पर एक छोटा चम्मच नमक, इसे भी आप स्वाद अनुसार डालें। ऐड कर रहे हैं एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर और एक छोटा चम्मच यहाँ पे ऐड करेंगे जीरा पाउडर।
सारी चीज़ों को लो फ्लेम पर थोड़ा सा चला लेंगे। डाल देंगे तीन टमाटर की प्योरे, इसे मैंने अच्छे से यहाँ पे ब्लेंड कर लिया है और डाल के इसे भी थोड़ा सा यहाँ पर चला लेंगे। सारी चीज़ों के साथ इसको भी भून लेंगे। अब डाल दे रहे हैं हमारी यहाँ पे स्टफिंग जो थोड़ी सी बच गई थी उसे मैंने यहाँ मसाले में डाल दिया है। इससे थोड़ा गाढ़ापन आएगा और बहुत ज़्यादा टेस्टी भी लगेगी। इसे डालकर थोड़ा सा चला लें हमारे टमाटर के साथ और जैसे ये थोड़ा फ्राई हो जाएगा ढक के रख देंगे एक से दो मिनट के लिए। तो ये देखिए ऑयल अच्छे से सेपरेट हो गया है, मसाला हमारा बहुत अच्छे से यहाँ पर भुन गया है। अब यहाँ पे डाल देंगे एक कप पानी। पानी बहुत ज़्यादा नहीं डाल रहे हैं क्योंकि इसे हम सेमी थिक बनाने वाले हैं, बिल्कुल ड्राई भी आप इसे यहाँ पर बना सकते हैं। तो बहुत कम पानी के साथ रेसिपी को बनाएं। डालने के बाद थोड़ा सा इसे इस तरह चला लेंगे और ये देखिए अब जैसे एक उबाल आ गया है, डाल देंगे सारे परवल को। धीरे धीरे करके परवल को डालें जिससे स्टफिंग बाहर ना आए। और ये देखिए थोड़ा सा जो ग्रेवी है मैंने इसे इसके ऊपर डाल दिया है। इस तरह से इसे डाल के थोड़ा सा मिला लेंगे और इसे भी थोड़ा सा उलट पुलट कर लेंगे। और जैसे ये सारी चीज़ें हमने डाल दी है, थोड़ी देर के लिए इसे ढक के रख देंगे पाँच से सात मिनट के लिए, क्योंकि परवल हमने पहले ही कुक कर लिए तो बहुत ज़्यादा टाइम हमें नहीं लगने वाला है। तो आइए इसे कवर कर देते हैं। तो ये देखिए सात मिनट के बाद हमारी रेसिपी यहाँ पे पूरी बनकर तैयार है। बहुत अच्छा सा कलर आया है और बहुत ही अच्छी सी एक खुशबू भी आ रही है। सारी चीज़ों को थोड़ा सा मिक्स कर देते हैं। फिनिश करेंगे रेसिपी को थोड़े से गरम मसाले के साथ। आधा छोटा चम्मच यहाँ पर डाल रहे हैं। बहुत ज़्यादा गरम मसाला यूज़ ना करें, स्किप भी आप कर सकते हैं। डाल देंगे कटा हुआ हरा धनिया रेसिपी को फिनिश करने के लिए। एक चम्मच डाल दे रहे हैं घी, इसे और भी मज़ेदार बनाने के लिए। सारी चीज़ों को डाल के थोड़ा सा मिला लें और जब मिला रहे हैं बहुत धीरे से मिलाएं, स्टफिंग बाहर नहीं आनी चाहिए। तो ये देखिए हमारे भरवा पनीर परवल बनकर बिल्कुल तैयार हैं। आपको रेसिपी कैसी लगी मुझे ज़रूर बताइएगा। चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिए और एक बार इस रेसिपी को आप ज़रूर बना के देखें। बहुत डिफरेंट रेसिपी है और खाने में आपको बहुत ही मज़ा आने वाला है। पराठे के साथ या प्लेन रोटी के साथ आप इसे सर्व करें, रेसिपी आपको बहुत अच्छी लगेगी। दाल चावल बना रहे हैं तो उसके साथ भी एज साइड डिश आप इसे बना सकते हैं। तो आपके कमेंट्स मुझे ज़रूर शेयर करें। आपसे मिलेंगे ऐसी ही एक रेसिपी के साथ, तब तक के लिए thank you for watching.